नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका मारे यूट्यूब चैनल बायो गुरूपर आज हम 12 बायलो जी का चेप्टर नमर 18 जिसका नाम है तेल, रेशे, मसाली एवं ओस्धिये पादप का पार्ट 5 पढ़ेंगे पिछले पार्ट में हमने मसाले उत्पादक पादप च्यार पढ़ लिये थे, इस पार्ट में हम बचे हुए च्यार मसालों के बारे में जानेंगे जिनके नाम है लाल मिर्च, धनिया, जीरा और अजवाइन इसमें पहला है लाल मिर्च लाल मिर्च का वानस्पतिक नाम होता है कैपसियम, एनुम यानि इसकी जाती तो होती है एनुम और इसका वन्स होता है कैपसियम और इसका पुल सोलेनेसी तो यह आपको याद रखना है कि इसका कुल सोलेनेसी वन्स कैपसियम जाती एनुम तो इसका जो वानस्पतिक नाम होगा वो क्या होगा वन्स और जाती की आदार पर होता है कैपसियम एनुम इसका जो उपियों की पादब भाग होता है वो दो होते हैं एक तो परीपक फल होता है, परीपक फल जो लाल रंग का होता है, परीपक वो लाल फल, और एक होता है कच्चा फल, यानि लाल मिर्ज जो है, जब हम उसे परीपक को हर लेते हैं, लाल रंग का फल हो जाता है, तो वो किस में उप्योग मिलिये जाता है, वो उप्योग मिलिये यह उता है बेरी परकार का यह आणि जो बेरी या बदरी और यह थे हमने कलास i7 पंप पढ़रा लिया है कि बेरी और जो परीपप कव लाल मिर्श, उसे हम कूठकर क्या करते है मसालों में उपयोग लेते हैं एक होता है कच्चा फल यानि हरी मिर्च उसे हम उप्योग में लेते हैं सबजी या चटने बनाने में लाल मिर्च की जो उत्पत्ती है वो है उश्न कटी बंदी अमेरिका यानि जो अमेरिका है वहाँ पर और वेस्टेंडीम से वह इसका आगमन सत्रवी सत्वाप दिम हुगा। इसके अगर अम पादब की बात करें तो इसका पादब एक से तीन फिट तक होता है एक से तीन फिट होता है इसके जो pushp होते हैं वो सफेद रंग की होते हैं यहाँ पर सफेद रंग के बना नहीं सकते तो यहाँ पर गुलाबी रंग का दिखा दिया क्योंकि white page है तो white full नहीं बनेंगे लेकिन सफेद रंग के साथ इनमें कुछ गुलाबी रंग भी होता है और इसके फल के प्रकार की बारे में बात करें तो अभी आपने बताये था कि इसका फल बेरी प्रकार का होता है फल बेरी प्रकार का या फिर हम इसे बदरी प्रकार का भी कह सकते हैं तो फल बेरी प्रकार का होता है, मांचल होता है और लंबा होता है और बेलना कार होता है जैसे अगर हम इसके फल की बात करें तो इसके फल में एक तो कच्चा फल होता है पक्का फल होता है पक्का जो फल होता है यानि परिपक फल होता है वो लाल रंग का होता है उसे हम सुखा कर मसालों की रूप में उपयोग लेते हैं लेकिन कच्चा जो फल होता है यानि हरी मिर्चोती है उसे हम सबजी या चटनी के रूप में कारे करते हैं तो ये जो कच्चा या पक्का फल है ये कैसा होता है बदरी प्रिकार का होता है यानि अगर हम इसके दोनों बीज में से काट दें इस फल को तो इसमें बहुत सारे बीज निकलेंगे यानि ये फल कैसा होता है बदरी के साथ साथ यानि बेरी फल के साथ साथ ये अनेक बीजों युक्त होता है यानि इसमें बीज अधिक पाए जाते हैं इसमें कच्चे फल तो कैसे होते हैं हरे रंग के होते हैं कच्चे फल हरे रंग के होते हैं और जो पक्के हुए फल है या परीपक फल है परीपक को फल लाल रंक होते हैं और चमकदार होते हैं लाल चमकदार होते हैं तो ये तो हो गया इसका पादप की इसका पादप एक से तीन फिट तक का लंबा होता है ये इसमें जो पुष्ट पाते हैं वो कैसे होते हैं सफेद रंक होते हैं फल बेजी प्रकार के होते हैं और बेजी में भी कैशे होते हैं अनिक बीजों युक्त होते हैं इसका जो फल है वो लंबा मांचल और बेलनाकार होता है यानि लंबा बेलनाकार होता है इसके जो कच्छे फल होते हैं वो तो हरे रंग के होते हैं जिनका उपयोकिस में किया जा मिर्च में तीखापन किसके कारण होता है इसका जो कुल है सोरी इसका जो वन्स है उसके इसाब सी होता है यानि कैपसियम है तो इसमें एक वरणक पाये जाता है कैप से इसीन पाया जाता है कैप से इसीन पाया जाता है इसके कारण मिर्च में तीखा पन होता है यानि जो मैं मिर्च खाते हैं तो तीखा पन इसमें लगता है और जो मिर्च हरी रंग की होती है और लाल रंग में परिवर्टित हो जाती है तो उसमें जो रंग का कारण होता है यानि लाल जो रंग होता है उसका कारण के लिए भी दो वरणक जिम्मेदार हैं जिनका नाम है कैपसे नुहीन और कैपसे रूबीन तो इसे आप याद कैसे कर सकते हैं जब हम मिर्च खाते हैं तो तीखा पन लगता है तो किस की आवाज आती है cc की आवाज आती है और अगर हमें इसका वंस पता है यानी इसका वाराश्प्रथिक नाम पता है तो इसका जो वरणख वह आसल रगे मिला आँए क्यंटकिlauf है यानि जो फल परिपक हो जाता है तो उसमें जो हरा रंग है जो प्रकरती का हरा रंग है वो लुक्त हो जाता है हरा रंग लुक्त हो जाता है यानि जो फल होता है वो हरे रंग के बिना होता है या हरा रंग उसमें नहीं पाय जाता है यानि उसकी हीनता हो जाती है हीन तो इसम लाल जो हरा रंग है उस वो किसमे जो फल है वो हरे रंग के बिना है और उसमें हरे रंग की हीनता है तो कैप से नुहीन नुहीन और कैप से रूबीन यानि बिना बिना हरे रंग के है तो बिन तो लाल रंग का जो जिम्मेदार होता है वरनक वो होता है कैप से नुहीन और खापन होता है यही कारण होता है कि मिर्च को जो है वो पाउडर के रूप में उपयोग में लिया जाता है और यही कारण है कि इसका जो उपयोग है उसका उत्प्रेरक और वाथर के रूप में भी उपयोग में ली जाती है यही कारण होता है कि जो आफरे के रोगी ये कई पर पूछ लिया जाता है कि आफरे के रोगी को किसके खाने के सला दी जाती है यानि उनको खाने के सला दी जाती है मिर्च क्योंकि मिर्च में पाया जाता है कैपसी इसीन सोरी एकाप से इसीन मिरश का तीखापन एकाप से इसीन और लाल रंग कैप से नुहीन और कैप से रुबीन मसाले उत्पादक पादप में अगला है धनिया इसका वानसपतिक नाम कॉरी एंडरम कॉरी एंडरम इस्टाइवम होता है यानि इसकी जो जाती होती है वो तो इस्टाइवम होती है और इसके कुल की अगर हम बात करें तो इसका कुल होता है अम्बेली फेरिस तो इसका जाती एस्टाइवम इसका वन्स कोरियंडरम और इसका कुल अम्बली फेरी ये जल्दी से नाम याद नहीं होते हैं आपको याद रखने पड़ेंगे उप्योगी इसका पादब भाग कौन सा होता है ये तो हम सब को भी पता है कि धनिया किस किस रोप में उप्योग ले सकते हैं एक तो हम धनिया की पत्ती उप्योग मिलेते हैं सब्जी बनाने में उप्योग मिलेते हैं तो एक तो हो गई इसकी पत्तिया इसके अलावा हम साले में किसका उप्योग लेते हैं धनीए का उप्योग लेते हैं तो जो धनीए का फुल होता है वो कीमो प्रकार का होता हे、 यह हमने ग्यायरव day था किमो कॉुल किसे कहते हैं ऐसा फल जिसमें दो फलनांज पंशाते हैं चोंप पता है धनिय debate correspondsब दो कि पाय जाते हैं किसे जो फल के अंड्स होते वह कितने होते हैं दो होते हैं यदि हम धन्य को पत्यों तो इस परकार वह दो भागों तूट जाएगा और इसमें धारियां पाई जाती है तो यह कैसा होता है धनिया कीमो कॉर्फल होता है तो इससे हम एक तो पत्यों की रूप में उप्योग में लेते हैं इसकी उत्तपत्ती भूमध्य सागरिय छेत्रे में होती है और भारत में भी इसकी खेती की जाती है भारत में मध्य परदेश महराष्ट तमिलनाडु आदिराज़ों में इसकी खेती की जाती है और राजस्थान में अगर हम बात करें तो राजस्थान में बारा कोटा और जहलावार में धनिये की प्रमुक रूप से खेती की जाती है यानि दो धनिया है उसके उत्पादक जिले कौन-कौन से है बारा कोटा और छालावाड इसके अगर हम पादक की बात करें इसका पादप एक वर्षी होता है यानि जब हम इसकी खेती करते हैं तो ये एक वर्षी ज्यादा नहीं रहता है और ये शाक प्रकार का पोदा है जैसा कि आपने देखा होगा कि इसकी लंबाई ज्यादा नहीं होती है ये छोटा ही पोदा होता है तो ये एक वर्षी शाक होता है एक वर्षी होता है और शाक प्रकार का पोदा होता है जो पोदे होते हैं वो कितने प्रकार की होते हैं ती बीजों के लिए किया जाते है यानि इसकी जो खेती है वो किसके लिए की जाती है इसकी पत्तियों के लिए और इसके बीजों के लिए बीजों से क्या क्या जाता है? मसाले बनाए जाते हैं और पत्यों को सीधे ही हम भोजन का स्वाद बढ़ाने के लिए उप्योग में लेते हैं इसका पुष्पकरम संयुक तो छत्रक होता है यानि अगर हम इसके पुष्पकरम की पूरे की बात करें तो इसका पुष्पकरम पूरे एक छत्रक के समान होता है छत्रक तो किस प्रकार का होता है? एक इसमें पुष्पकरम होता है इसमें पुष्प लगा होता है इस प्रकार से इसे तो हम कहते हैं छत्रक और संयुक तो छत्रक धनिये का पोधा होता है यानि यह यह एक छत्रक है इसके पुष्पकरम कैसे होते हैं इसके फल के वारे हुए उन्हें पहले पाइब तो फल आंचक रोते हैं यानी जो फल होता है उसके कितने अन्प होते हैं दो पलव ऊथे दो फल आझक होते हैं और इसके फल की ऊपर दस धारीां होती है जैसे इसका टो को फल होता है वो कुछ इस प्रकार को होता है यहां पर जब फल लगेंगे तो वह भी संयुक्त-चत्रक के रूप में लगेंगे जैसे यहां पर इसके फल लग गए है यानि इसमें परागन स्वरी परागन हो गए है अब परागन होने के बाद में यह सहिंगत शत्र के रूप में लगते हैं अब अगर हम इसके बीज का अलोकन करें तो इसका बीज इसके बीज में कुछ इस प्रकार से होता है उपर बाई ये बीज चोल होता है बाद में से हटा दिया जाता है अब इसके बीज में होती हैं दस धारियां और इसके फलांस जो होते हैं वो दो होते हैं यानि जब हम इसके अगर इसे पीसेंगे, थोड़ा सा पीसेंगे, तो इसके दो फल अंसक बन जाएंगे, यानि जो फल है वो दो अंसकों में विभक्त हो जाएंगी, इस प्रकार के फल को हम क्या कहते हैं, कीमो कोर्प कहते हैं, यानि जो धनिये का फल होता है, वो कीमो लेते हैं मसालों की रूप में लेते हैं मसालों की रूप में लेते हैं तो सीधी सी बात है इसमें गंद होगी वो गंद किसके कारण होती है कोरी एंड्रोल के कारण होती है जैसा कि हमने इसके नाम में देख लिया था कि इसका नाम क्या होता है कोरी एंड्रम इस टाइवम या की जो खेती ही जाती जब इसकी वाई की जाती है तो वो वुवाई की जाती है अब हम एक बाद जल्दी से बात कर लेते हैं इसके उप्योगों के भाए मिलावट की जाए तो उसमें धनिये का किस प्रकार उपयोग करके इसका परिक्षन किया जा सकता है तो इसका पधारतों के परिक्षन में भी काम में लिया जाता है इसका जो फल है वो उद्धीपक के रूप में लिया जाता है यहीं वाथ हर के रूप में लिया जाता है इसकी जो उपयोग है वो किसमे क्या जाता है पकाई गई सबजियों को सुगंदित बनाने में और चठनी बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है अगला जो मसाला उत्पादक पादप है वो है जीरा इसका वानस्पतिक नाम Q मिनस साइ मिनस होता है Q मिनस साइ मिनस और इसके कुल के अगर हम बात करें तो इसका कुल पहले वाली कुल के समान होता है यानि अम्बेली अम्बेली फेरी होता है या फिर इसका दूसरा नाम होता है APAC APAC या फिर अम्बेली फेरी को यह आपको याद रखना है कि अम्बेली फेरी जो यह हम पी-अ-सी भी कहते हैं मिसका जो उप्योगी पादप भागता है वह कूंछा होता है कि शुर्ष करें परीपक्ष फ़ल और इसका फ़ल जो एब वह कीमो को और प्रकार का होता है यानि इसके फलांचक भी दोते हैं तो इसमें आपको याद रहा रखना है जीरे का वारसपतिक नाम क्यूमिनस साइमिनस यानि साइमिनस इसकी जाती है क्यूमिनस का वंसै इसका कुल एपी एसी है और जीरां कि इसके रूप में लेते हैं यानि इसका जो मसाला हम इसके फल से प्राप्त करते हैं इसका फल कौन सा होता है कीमो कोर्व होता है जीरे की उत्पत्ति भूमद्य सागरी है छेत्रे में होती है इरान जो है वो जीरे का सबसे उत्पादक राष्टे यानि जो सबसे बड़ा उत्पादक देश है यानि कि जो इरान देश है उसमें जीरे की केती सबसे ज़्यादा की जाती है और वही जो इरान है वही सबसे ज़्यादा निर्यात करता है यानि दूसरे देशों को प्रदान करता है चुकि उसमें उत्पादन अधिक होता है और उत्पादन अधिक होने क निर्यात भी अधिक करता है भारत में भी एक वरसी जीरा है जीरा एक वरसी इसमें पनजाब यूपी होता है इसमें साख आएं चीजिन होता है सीधे ही उपर संयुक्त छत्रक बन जाते हैं तो इसका जो अगला गुण है वो है अलप साखित इसमें साखाएं कम निकलती है अब बात करते हैं इसके पुष्पक्रम के बारे में इसका जो पुष्पक्रम है वो है पुष्पक्रम जैसा कि उपर हमने पढ़ लिया था इसका पुष्पक्रम सैयुक्त प्रकार का होता है सैयुक्त छत्रक होता है यहन्यकर हम इसके पूरे पुष्पक्रम की बात करें तो एक छाते के समान होता है तो सैयुक्त पुष्पक्रम हो गया इसका जो पुष्पक्रम है वो कैसा होता है सैयुक्त छत्रक होता है इसकी अग इसका जो फल होता है कुछ इस तरह से होता है इसमें भी धारियां पाई जाती है और ये भी दो फलांसों में तूट जाता है यानि ये कैसा है कीमो कॉर्प फल है इसका फल कैसा होता है कीमो कॉर्प होता है और इसके साथ ही इसमें पांस तो धारियां प्राथमिक रूप से प पाई जाती है यानि आगर हम बहार की साइड देखें इसमें पांस दारिया है और जब इसे तोड़ते हैं यानि कीमो कई फल है तो दो फल लांच चमीं टूट जाता है उसके बाद में साथ द्वित्यक धारिया निकलती है इसके फल में जो गंद होती है वह क्योंकि क्यों कि उसने क्यों समय क्यों की क्यों मुंज्सकित अगला मसाले उत्पादक पादप है अजवाईन इसका वानस्पतिक नाम टेकी पॉर्थ एकी होता है टेकी पॉर्थ एकी इसके कुल हमारे चेप्टर में नहीं दिया हुआ है वैसे आपको बता दें कि इसका कुल APAC होता है APAC इसका कुल होता है इसका वानस्पतिक नाम यानि इसका जो वन्स होता है वो कौन सा होता है टेकी पॉर्थम होता है और एक की इसकी जाती होती है और इसका कुल एपी एसी होता है इसका जो उप्योगी पादब भाग है वो कौन सा है शुस्क फल और इसका फल भी कैसा होता है कीमो कोट परकार का होता है यानि इसके फालांश भी दो भागों में तूटते हैं और इसके उपर भी धारियां पाई जाती है भारत में इसकी खेती आंदरप्रदेश गुजरात महाराष्टरा और रज़तान में की जाती है इसके अगर हम पादप की बात करें तो इसका पादप भी साख प्रकार पुष्पक्रम होता है जैसा कि आपको बता दिया गया है कि इसकी खेती भारत में भी की जाती है और यह एक रभी की फचल इसके जो फल होते हैं इसके फल कैसे होते हैं खुरदरे होते हैं और कीमो कोर्ट फरकार की होते हैं यानि इसमें धारियां पाई जाती है और क्या पाई जाते हैं फलांच पाई जाती है जो इसको पीशते हैं तो ये दो फलांच में तूर जाता है इसका जो फल होता है इसका थायो सोल पाय जाता है थायो सोल पाय जाता है जिसके कारण इसमें एक गंद होती है यही कारण होता है कि इसका उप्योग किसमें किया जाता है उद्धी पक्के के रूप में किया जाता है मसालों के रूप में किया जाता है वात हर के रूप में किया जाता है तो कैसे लगी आपको वीडियो कमेंट में जरूर बताइए अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज अपने दोस्तों के पास सेर कीजिए धन्यवाद